Hello friends, welcome in our channel nursing with Shweta. आज हम आपको बताएंगे केस बुक कैसे भरते हैं। तो उसका जो पोस्ट नेटल केयर का जो यूनिट है उसको हम आपको आज फिल करके बताएंगे कि किस तरीके से केस बुक को भरते हैं और बहुत ही इजी वे में आपको एक्सप्लेन करने वाले हैं, जिससे आप अपने केस बुक को ईजिली आप केस बुक को आप फिल कर सकते हो। ठीक है, जब भी आपको केस बुक मिलता है तो आप उस केस बुक को तुरंत भरना स्टार्ट कर दीजिए। ठीक है, क्योंकि केस बुक जो होता है बहुत ही मोटा होता है और उसको भरना बहुत ही ज़रूरी है। और एग्ज़ाम के लिए तो और भी प्रैक्टिकल के टाइम पे सारी चीज़ें को चेकअप होता है, तो उस टाइम आपको केस बुक पहले से ही प्रिपेयर आपको करके रखना है। आपको केस बुक जैसे मिले, आप हेल्थ एजुकेशन वगैरह तो नॉर्मल जो चीज़ें हैं आप अपने केस बुक में तो भर ही सकते हैं। ठीक है, तो बिना किसी देरी के चलिए हम अपने वीडियो लेक्चर को स्टार्ट करते हैं और ये वीडियो के थ्रू आप केस बुक का भरना बिल्कुल आपका इजी हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
पोस्टनेटल केयर में सबसे पहले आपको जिस वार्ड में आपकी ड्यूटी लगी है, पोस्टनेटल केयर का केस बुक आप भर रहे हैं तो आपकी पोस्टनेटल वार्ड में ही ड्यूटी लगी होगी। ठीक है, पेशेंट का हॉस्पिटल का नाम मेंशन करना है, जैसे कि मेरा फीमेल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में लगा था, मैंने उसका नाम मेंशन करा है, तो आपका भी जिस हॉस्पिटल में पोस्टिंग हो रखी है तो वहाँ का उसका नाम लिखना है। रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ ऐड करना है, पोस्टनेटल वार्ड जिस वार्ड में आपकी ड्यूटी लगी पोस्टनेटल वार्ड का नाम लिखना है, एंड क्लाइंट का नाम लिखना है, पेशेंट का नाम यहाँ पे मेंशन करना है, पेशेंट की एज कितना है उसको यहाँ पे मेंशन करना है, एंड उनका एजुकेशन मेंशन करना है, एंड ऑक्यूपेशन मेंशन करना है। फिर यहाँ पे हस्बैंड का नेम मेंशन करना है, हस्बैंड का एज मेंशन करना है, एंड हस्बैंड की कितना एजुकेशन है उसको मेंशन करना है, एंड उसके बाद उनका ऑक्यूपेशन क्या है उसको मेंशन करना है। नेक्स्ट आते हैं ऑब्स्टेट्रिकल हिस्ट्री पे। तो यहाँ पे पीरियड ऑफ द जेस्टेशन मतलब कितने वीक पर उनकी डिलीवरी हुई है उसको मेंशन करना है। ठीक है, एलएमपी से काउंट करके जितने वीक पर उनका एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी था या जितने डेट पे उनकी डिलीवरी हो रखी है उस वीक को यहाँ पे मेंशन करना है। फिर आता है obstetrical score, G one T one P one, मतलब ये जो मदर है वो प्रीमी ग्रेविडा है तो उनका जो जी रहेगा वो फर्स्ट रहेगा, टी जो रहेगा वन रहेगा, क्योंकि जो बर्थ हुआ है एट टर्म पे हुआ है, फोर्टी वीक तक के बाद हुआ है, तो यहाँ पे टी वन यहाँ पे पी वन रहेगा। अबॉर्शन नहीं हुआ तो ए जीरो, एंड लाइव बच्चा बर्थ हुआ है तो L one, and still birth नहीं हुआ है पहले कभी, प्राइमी ग्रेविडा ही है तो यहाँ पे एस जीरो लिखा जाएगा। ठीक है, उसके बाद जी मतलब ग्रेविडा, यहाँ पे जो हमने इसको यहाँ पे मेंशन किया है उसी को यहाँ पे एग्जैक्ट वैसे ही लिख दिया जाता है। ग्रेविडा फर्स्ट एंड पारिटी जो हमारा था, टर्म बर्थ जो हुआ था वो फर्स्ट एंड पारिटी यहाँ पे एक, यहाँ पे अबॉर्शन जो है नहीं हुआ है तो उसको लिखना है, और लाइफ एक हुआ है और स्टिल बर्थ नहीं है तो जीरो। उसके बाद एलएमपी, उनका एलएमपी का डेट क्या है उसको मेंशन करना है। एलएमपी से ईडीडी को कैलकुलेट करके इस पर मेंशन कर देना है। फिर उनका एड्रेस को यहाँ पे मेंशन करना है। फिर नीचे लिखा है time of the onset of the labour, मतलब श्रम की शुरुआत किस समय कब हुई थी, मतलब लेबर पेन कब स्टार्ट हुआ था, किस डेट को हुआ था, कितने बजे हुआ था, उसको मेंशन करना है। And date and time of the delivery, और किस टाइम पे डिलीवरी हुई थी उस डेट का और किस टाइम पे हुआ था यहाँ पे मेंशन करना होता है। ठीक है, नीचे हम आते हैं तो पास्ट ऑब्स्टेट्रिकल हिस्ट्री मिलती है। तो ये जो मदर है वो प्रीमी ग्रेविडा है तो कोई पास्ट ऑब्स्टेट्रिकल की हिस्ट्री तो है नहीं, ठीक है, तो यहाँ पे प्रीमी ग्रेविडा आपको मेंशन कर देना है। ठीक है, नीचे आएंगे, लिखा है कि if puerperium was abnormal specify, तो यहाँ पे परप्यूरियम एबनॉर्मल नहीं है तो नथिंग सिग्निफिकेंट आप जस्ट वैसे ही लिख देंगे। ठीक है, नीचे हम देखते हैं फिर से दूसरी हेडिंग जो हमारी है वो, वो क्या है, present condition of the pregnant mother. Mother जो है उनका प्रेजेंट क्या कंडीशन है उसको मेंशन करना है। फॉर्म फेयर है, पुअर है या अनडिफरेंट है, तो यहाँ पे हमें फेयर लिख देना होता है। उनका हाइट कितना है तो 150 सेंटी एंड 152 सेंटीमीटर उसको मेंशन कर देना है। उनका वेट कितना है उसको मेंशन करना है। हार्ट रेट को मेंशन कर देना है। उसके बाद जो लंग्स की साउंड होती है ब्रोंकोवेसिकुलर साउंड, उसको नॉर्मली यहाँ पे मेंशन कर देते हैं। नीचे आते हैं तो कंडीशन ऑफ the teeth मिलता है तो नॉर्मल लिखना है। एनीमिक अगर है तो फाउंड नहीं है तो not found, and इसके अलावा एडिमा प्रेजेंट है तो फाउंड और नहीं है तो not found. Breast में देखेंगे तो ब्रेस्ट प्रेगनेंसी के टाइम आफ्टर the pregnancy भी इनलार्ज मिलती है तो इनलार्ज यहाँ लिख देना है। बॉवेल का मूवमेंट रेगुलर है, ब्लैडर का मूवमेंट भी है जो रेगुलर ही है। प्रेजेंस ऑफ माइनर अलाइनमेंट, अगर कोई माइनर अलाइनमेंट उस टाइम प्रेजेंट है तो उसको मेंशन करना है, नहीं है तो not found. Vaginal discharge तो उस टाइम पे पोस्ट टर्म के बाद क्या होता है कि लोकिया जो रुब्रा है उसको मेंशन करना है, ठीक है। एंड उसके बाद लेबर पेन है कि नहीं, तो डिलीवरी तो हो चुकी है तो यहाँ पे not found, ठीक है। फिर नीचे हम आते हैं तो वाइटल साइन का हेडिंग मिलता है जिसमें मदर का वाइटल्स यहाँ पे पुट करना होता है, ठीक है। तो नॉर्मली आप जो वाइटल्स है उसकी फिल कर देना है आपको। नेक्स्ट जो हेडिंग आपको मिलती है डिलीवरी के नोट से रिगार्डिंग मिलती है, तो आपको यहाँ पे मेंशन करना है type of the delivery. Delivery का क्या टाइप था, सीजेरियन सेक्शन था, नॉर्मल था, तो आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। If episiotomy indication, episiotomy का इंडिकेशन क्या था, तो यहाँ पे जो प्राइमरी ग्रेविडा है इसलिए उनका एपिजियोटमी किया गया है तो उसको मेंशन करना है, ठीक है। Name of the suture material used, किस सूचर मटेरियल को यूज़ किया गया था, तो कैटगट का one half circle and फोर्टी एम एम का एब्जॉर्बेबल सूचर को यूज किया गया था, ठीक है। फिर नीचे आएंगे तो date and time of the birth of the baby मिलेगा, तो यहाँ पे उनका डेट मेंशन कर देना है और जिस टाइम पे बेबी का बर्थ हुआ है उसको डेट, यहाँ पे डेट और टाइम मेंशन कर देना है। और जो जन्म लिया है बेबी वो मेल है या फीमेल है उसका जेंडर यहाँ पे पुट कर देना आपको। बर्थ के टाइम पे मतलब बेबी का जो वेट था उसको मेंशन करना है। एंड अपगार स्कोरिंग क्या थी, तो आपको नॉर्मल अपगार स्कोरिंग की फर्स्ट टाइम में सात एंड सेकंड टाइम पे नौ आया था, नॉर्मली पुट कर देना है। Condition of the child live था या एस्फेजिक था या डेड था, मतलब लाइव है या ऑक्सीजन की कमी हुई थी या डेड कर गया था, तो लाइव है तो लाइव यहाँ पे आपको टिक लगा देना है। नीचे आएंगे तो मिलेगा आपको time of the delivery of the placenta membrane, मतलब प्लेसेंटा और का जो डिलीवरी था उसका टाइम मेंशन करना है आपको, ठीक है। तो आप वहाँ पर टाइम मेंशन कर दोगे, ठीक है। एंड उसके बाद नीचे आएंगे आप तो स्पॉन्टेनियस, मतलब ये जो प्लेसेंटा था वो स्पॉन्टेनियस ही बाहर आया था कि आप असिस्ट किए थे या मैनुअली रिमूव किए थे, तो जो प्लेसेंटा था स्पॉन्टेनियसली बाहर आ गया था, तो आप इसको सीधी सीधी स्पॉन्टेनियस यहाँ लिख देंगे। नीचे आएंगे तो मिलेगा वेट ऑफ द प्लेसेंटा का वेट कितना था, तो वेट फाइव हंड्रेड ग्राम का होता है नॉर्मल, तो नॉर्मल यहाँ पे पुट कर देंगे आप। फिर condition of the placenta complete expulsion, मतलब प्लेसेंटा जो है वो कम्प्लीटली एक्सपल्ड हो गया था, उसके कोई भी बिट्स पार्ट यूट्रस में रिटर्न नहीं रह गया था, तो आप कंप्लीट एक्सपल्सन लिख देना है नॉर्मली, ठीक है। अगर आप रिटर्न लिखते हैं तो उस टाइम पे मदर को पीपीएच होने के भी चांसेस होंगे, तो आपको नॉर्मली यहाँ पे पुट कर देना है। नीचे आएंगे तो कंडीशन ऑफ द कॉर्ड मिलेगा, तो कंडीशन ऑफ द कॉर्ड जो है हेल्दी है, उसमें टू आर्टरी और एक वेन थे, ठीक है। लेंथ का कितना था, तो फोर्टी फिफ्टी टू सेंटीमीटर, ठीक है, नॉर्मली आपको पुट कर देना। और अम्बिलिकल कॉर्ड में दो आर्टरी और एक वेन थे। अम्बिलिकल कॉर्ड में हमेशा एक वेन होते हैं, वन वेन होता है और टू आर्टरी होती हैं, ऐसे आप one vein and two artery याद कर सकते हैं। And amount of the blood की बात करें तो appropriate for the appropriate for the gestation. Sorry, यहाँ पे दिया गया है कि amount of the blood loss, तो आप देखेंगे अप्रोप्रि-, अप्रोप्रिएटली फाइव हंड्रेड एम एल, ठीक है, आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है, ठीक है। नीचे जब आएंगे तो आपको एक हेडिंग मिलेगा फिजिकल एग्जामिनेशन का, फिजिकल एग्जामिनेशन बेबी का यहाँ पे है, ठीक है। तो बेबी का यहाँ पे वाइटल साइन आपको पुट करना है, ठीक है। यहाँ पे नॉर्मली जो भी चीज़ें होती हैं पुट कर देना है आपको। बेबी का लेंथ कितना था, वेट कितना था, उसकी हेड सरकमफ्रेंसेस कितनी थी एंड चेस्ट सरकमफ्रेंस कितनी है, उसको मेंशन कर देना है। नेक्स्ट पेज पे आपको मिलता है नेचर ऑफ द फीड, मतलब वो जो बेबी है वो आर्टिफिशियली फीड कर रहा है या ब्रेस्ट फीड कर रहा है, तो ब्रेस्ट फीड कर रहा है तो आपको ब्रेस्ट फीड पे टिक कर देना है। नीचे आएंगे तो एक्टिविटी क्या है, मतलब एक्टिव है या नहीं, तो एक्टिव है तो एक्टिव मेंशन कर देना है।
नीचे लिखा है रूटिंग रिफ्लेक्स प्रेजेंट है कि नहीं, तो प्रेजेंट है। सकिंग रिफ्लेक्स प्रेजेंट है, स्वॉलोइंग रिफ्लेक्स प्रेजेंट है, मोरो रिफ्लेक्स प्रेजेंट है एंड ग्रास्पिंग रिफ्लेक्स प्रेजेंट है। सारी रिफ्लेक्सेस जो होती है प्रेजेंट होती हैं, तो आपको प्रेजेंट कर देना है, ठीक है। अगर कोई रिफ्लेक्सेस प्रेजेंट है तो वो आपको नर्वस सिस्टम के रिगार्डिंग उसकी मैच्योर जो रिफ्लेक्सेस होती है ना वो नर्वस सिस्टम को रिप्रेजेंट करती हैं। तो यहाँ पे अगर कोई रिफ्लेक्सेस एब्सेंट है तो वो नर्वस सिस्टम से रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम है उसको डिनोट करता है। नेक्स्ट आपको आएंगे तो head, head to toe examination of the baby में अगर कोई एबनॉर्मलिटी आपको मिली है तो आपको मेंशन कर देना है। तो आपको कोई एबनॉर्मलिटी तो मिला नहीं है तो आप लिख देंगे no any abnormality found in head to toe examination of the baby. Baby का एग्जामिनेशन आपने किया तो किसी तरीके का कोई भी एबनॉर्मलिटी नहीं मिली आपको। नीचे आएंगे तो clinical chart of the postnatal mother and the baby आपको यहाँ पे मेंशन करना है। तो सबसे पहले मदर का नाम आपने लिख दिया, फिर उनका एज लिख दिया और उन डायग्नोसिस, प्रोविजनल डायग्नोसिस मतलब वो प्रीमिग्रेविडा है और उनका जेस्टेशन स्कोर जितना है उसको आपने यहाँ पे सिंपली मेंशन कर दिया। नीचे आएंगे तो आपको मिलेगा डेट, ठीक है, तीन दिन का आपको लिखना पड़ता है यहाँ पे। फिर लिखा है पोस्ट नेटल डेट, ठीक है। फिर नीचे आएंगे तो मदर के वाइटल्स है, fundal height and the urine and उसके बाद आपको pulse, respiratory, BP, breast in lochia, ये सारी चीज़ें मिलेगा। तो आ, लोकिया में लोकिया और रुब्रा है तो यहाँ पे रेड कर देना होता है तीन दिन तक का, ठीक है। मतलब आपने मॉर्निंग में लिया, इवनिंग में लिया तो क्या फाइंड आपने किया इसको यहाँ पे सिंपली लिखना होता है, ठीक है, तीन दिन तक का। फिर यहाँ पे बेबी का है, बेबी का भी सेम ऐसे ही है। और तीन दिन आपने लिया तो क्या चेंजेस आई मॉर्निंग और इवनिंग में क्या चेंजेस आई उसको आपको यहाँ पे सिंपली मेंशन कर देना होता है, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पे जो ये आपने यहाँ पे वाइटल्स को तो मेंशन कर दिया, heart beat, respiratory and weight को हमेशा ग्राम में लिखना है। फीडिंग मतलब कर रहा था, एक्टिविटी एक्टिव था, यूरिन प्रेजेंट था, मिकोनियम प्रेजेंट है एंड ट्रीटमेंट उसको ये सारी ट्रीटमेंट दी गई, ये चीज़ें यहाँ पे मेंशन करना होता है। तो I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया हो। फिर जब आप नीचे आएंगे तो लिखा रहेगा कि condition of the mother at the discharge time भी फेयर था एंड बेबी का भी डिस्चार्ज, या तो आप गुड लिख सकते हैं, आप तो फेयर लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये रहा overall information regarding the postnatal care. Postnatal care अगर आप केस लेते हैं तो अपने जो केस बुक है आप उसमें कैसे फिल करते हैं तो उसका ये रहा ये फॉर्मेट। अगर आपको केस बुक भरने में किसी भी तरीके की अगर प्रॉब्लम होती है तो प्लीज़ आप कमेंट में मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं हमेशा कमेंट का आंसर देने के लिए तैयार हूँ, ठीक है। अब और मेरा कहना ये है कि आपको जब भी, भी केस बुक मिल जाए तो आपको एटलीस्ट हेल्थ एजुकेशन वगैरह ये सारी चीज़ें तो फिल कर ही देना चाहिए, क्योंकि केस बुक जो होता है एक तरीके का बर्डन होता है, उसको जितना जल्दी आप चाहें आप भर सकते हैं, ठीक है। तो फ्री हो जाएंगे आप केस बुक भर के। तो ये रहा overall information regarding the postnatal. तो thank you, thank you for watching.